पिछले एक महीने में जिस तरह से भी झार-, jharkhand में राजनीतिक घटनाक्रम घटा है, चाहे वो गठबंधन में शामिल jharkhand मुक्ति मोर्चा हो या कांग्रेस, दोनों की तरफ से शीर्ष नेताओं ने ये कहा कि बीजेपी लगातार यहाँ पर सरकार को अस्थिर करने के साजिश के तहत काम कर रही है और ये जो कार्रवाई हो रही है, जो नए मामले निकाले जा रहे हैं खोदकर, वो केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल इसलिए किया जा रहा है ताकि हमें डराया धमकाया। 2000 की jharkhand कैडर की अधिकारी हैं, किसी भी सरकार में वो महत्वपूर्ण पदों पर रही है, पूर्ववर्ती रघुवर सरकार में भी वो कृषि सचिव थी। तो जो भ्रष्टाचार के आरोप उन पर लगे हैं या जो कार्रवाई में बात निकलकर सामने आ रही है, वो सिर्फ दो सालों में उन्होंने ये नहीं किया। नमस्कार, आप देख रहे हैं The Followup. आज jharkhand में एक बड़ी घटना घटी है। खनन और उद्योग विभाग की सचिव पूजा सिंघल के खिलाफ ईडी की कार्रवाई जारी है। उनके आवास सहित कई अन्य ठिकानों पर छापेमारी हो रही है। इस वक्त हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता PartulShahdev हैं। हम उनसे इस मुद्दे पर बातचीत करेंगे कि पार्टी इसे किस तरह से देख रही है। ईडी की जो कार्रवाई हुई है अभी भी जारी है, कई ठिकानों पर संपत्तियां जो हैं जब्त की गई, तस्वीरें आ रही हैं, क्या कहेंगे आप?
देखिए, हमारी पार्टी में कांग्रेस का कल्चर नहीं है। कोई सेंट्रल एजेंसीज अगर काम कर रही हैं तो उस पर टिप्पणी करने का हमारा अधिकार नहीं है, वो हम उनका स्वतंत्र कार्य क्षेत्र है। लेकिन एक मूल मंत्र जो है कि भारतीय जनता पार्टी कभी भी करप्शन हाई प्लेसेस में टॉलरेट नहीं करती है। इस नीति के तहत हमारा पूरे देश में जो अभियान चलता है, हमारी केंद्र सरकार चलाती है। ये पार्टी का विषय नहीं है, ये, ये एजेंसीज की स्वतंत्रता का विषय है। लेकिन कांग्रेस के समय से इन एजेंसीज और पार्टी के बीच के दायरे को इतना कम कर दिया गया कि लोग अक्सर कंफ्यूज कर जाते हैं कि ये एजेंसीज जो हैं वो पार्टी चलाती है, ये एजेंसीज तो केंद्र सरकार चलाती है। मुझे लगता है ईडी के प्रवक्ता इस बारे में आपको बेहतर बता पाएंगे। Corruption in high places, corruption in low places, किसी चीज़ पे हमारा कोई समझौता नहीं है।
सवाल इसलिए आपसे पूछा जा रहा है क्योंकि आप मुख्य विपक्षी पार्टी हैं और जिस अधिकारी के खिलाफ ये कार्रवाई हो रही है, खनन और उद्योग जैसे महत्वपूर्ण विभागों की सचिव हैं वो।
मैंने कहा ना, इसका एक ही जवाब है, हमारा करप्शन पे कोई समझौता नहीं है। Corruption at high places not acceptable in our government. और आप जो पूरी ईडी की कार्रवाई हो जाती है, इसके पूरा पूरा होने का इंतजार करें, शायद और कुछ बड़ा खुलासा हो। तो मुझे लगता है आप ईडी के प्रवक्ता से पूछेंगे तो शायद वो बेहतर बता पाएंगे, ईडी के अधिकारी बेहतर बता पाएंगे। हमारा बस एक ही स्टैंड, स्टैंड है कि इस सरकार में करप्शन ने सारी सीमाएं तोड़ दी हैं, लेकिन जो ईडी का विषय है और जो सीबीआई और एनआईए का विषय है वो केंद्र सरकार का विषय होता है, पार्टी को इसे लेना देना नहीं होता। हमें करप्शन के मामलों को हम लोगों ने हमेशा उजागर किया है और इंतज़ार कीजिए, हम जेएमएम की तरह जज, जूरी और एग्जीक्यूशनर नहीं बन जाते हैं। पूरा मामला सामने आने दीजिए।
पूजा सिंघल जो जिन दो विभागों की सचिव हैं, वो दोनों विभाग मुख्यमंत्री के मातहत हैं और एक खनन पट्टा की लीज को लेकर तो मुख्यमंत्री घिरे भी हुए हैं। आप किस तरह से देख रहे हैं?
मैंने कहा ना, अब धीरे धीरे परत खुलने दीजिए, सारी चीज़ें सामने होगी। हम लोगों ने तो माननीय मुख्यमंत्री जी के लीज के मामले में गवर्नर से पिटीशन किया था, वो election कमीशन से होते हुए, चीफ सेक्रेटरी से सत्यापन होते हुए वापस election कमीशन गया, जहां से उन्हें शो कॉज किया गया। तो प्रथम दृष्टया हम लोगों ने आरोप जो लगाया था उसमें दम था, तभी तो ये शो कॉज हुआ था। तो इसमें कौन-कौन लोग इन्वॉल्व हैं, मुझे लगता है ये ज़्यादा तहकीकात करने के बाद पता चलेगा। मामला हाईकोर्ट में भी विचाराधीन है, तो इस पर कोई टिप्पणी करना उचित नहीं है। election कमीशन के नोटिस का इनको जवाब देना दीजिए और हाईकोर्ट ने भी एक समय का समय लिया है, एक सप्ताह का।
ये कहा जाता है कि पूजा सिंघल न केवल jharkhand मुक्ति मोर्चा के समय में बल्कि कोई भी सरकार jharkhand में रही हो, 2002 की jharkhand कैडर की, 2000 की jharkhand कैडर की अधिकारी हैं, किसी भी सरकार में वो महत्वपूर्ण पदों पर रही है। पूर्ववर्ती रघुवर सरकार में भी वो कृषि सचिव थी। तो जो भ्रष्टाचार के आरोप उन पर लगे हैं या जो कार्रवाई में बात निकलकर सामने आ रही है, वो सिर्फ दो सालों में उन्होंने ये नहीं किया होगा।
अब ये आप आकलन लगा रहे हैं, ये हम बैठकर आकलन लगाएं, एजेंसीज को अपना काम करने दीजिए ना। क्या किसने किया, किसका पैसा कब निकला, किसके कार्यकाल का था, ये एजेंसीज का काम है। ये प्रीजज करना हमारा काम नहीं है। बस हमारा बस एक ही मोटो है कि कितने भी उच्च पद पर आप हो, भ्रष्टाचार टॉलरेट नहीं होगा। लेकिन अभी एजेंसीज को निष्कर्ष पर पहुंचने दीजिए, किसका पैसा, कब का पैसा, किसके कार्यकाल का पैसा, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और आईएएस ऑफिसर संविधान के प्रति आस्था और निष्ठा की शपथ शपथ लेते हैं, वो अक्सर ये भूल जाते हैं और राजनीतिक दल के कार्यकर्ताओं की तरह काम करने लगते हैं। मैं सिर्फ इस एग्जाम्पल में नहीं बोला, ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं, उन्हें देश के संविधान की रक्षा करनी चाहिए।
एक आखिरी सवाल प्रदुल जी, जो बसंत सोरेन है, दुमका से विधायक हैं, खनन पट्टा लीज मामले में उनके खिलाफ भी नोटिस हुआ है, उनसे भी जवाब मांगा गया है, पंद्रह मई तक का उनको वक्त दिया गया है। ये बीजेपी इसे किस तरह से देख रही है?
देखिए, हमारी पार्टी ने इस पर शिकायत की थी कि वो ग्रैंड माइनिंग कंपनी है, उसमें राम प्रकाश सिंह उनके एक पार्टनर थे, शायद इसी से मिलता जुलता नाम था, वो थे, और उसमें बसंत सोरेन जी भी पार्टनर हैं। तो हमारा बड़ा प्रश्न ये था कि विधायक बनने के बाद भी अगर वो किसी माइनिंग कंपनी में बिजनेस कर रहे हैं तो क्या ये जो होम मिनिस्ट्री का कोड ऑफ रूल्स है जिसमें ये परमिशेबल है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट के तहत ये परमिशेबल है, इसको लेकर हम लोगों ने election कमीशन को शिकायत की थी। election कमीशन ने रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी से भी रिपोर्ट मांगा है कि कौन-कौन पार्टनर्स हैं, हमें भी प्रतिलिपि दी है और बसंत सोरेन जी को भी जवाब देने का है कि इस मुद्दे पे क्यों कार्रवाई नहीं हो। तो हमारा वही मानना है कि उच्च पद पर अगर आप हैं तो जीवन में ट्रांसपेरेंसी तो होनी चाहिए।
पिछले एक महीने में जिस तरह से भी jharkhand में राजनीतिक घटनाक्रम घटा है, चाहे वो गठबंधन में शामिल jharkhand मुक्ति मोर्चा हो या कांग्रेस, दोनों की तरफ से शीर्ष नेताओं ने ये कहा कि बीजेपी लगातार यहाँ पर सरकार को अस्थिर करने के साजिश के तहत काम कर रही है और ये जो कार्रवाई हो रही है, जो नए मामले निकाले जा रहे हैं खोद कर, वो केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल इसलिए किया जा रहा है ताकि हमें डराया धमकाया जा सके।
हमने, हमने कहा था माननीय मुख्यमंत्री जी को माइनिंग लीज ले लेने के लिए, हमने कहा था हेल्थ मिनिस्टर को कि अपने जो विभाग की राशि है वो कोरोना वॉरियर्स को देने की जगह खुद को उपकृत करने का प्रयास करें। हमने कहा था मिथिलेश ठाकुर जी को कि मंत्री रहते आप भी ठेका पट्टा करें। हमने आलमगीर आलम को कहा था कि क्या आप जो सेटिंग गेटिंग कर रहे हैं ठेका पट्टों की, आप वो मंत्री रहते करें। बसंत सोरेन को क्या हमने कहा था कि माइनिंग लीज आप ले, लेते रहें और विधायक भी बने रहें। तो देखिए, ये सब आरोप निराधार हैं, ये इनके खुद किए कुकर्म जो हैं वो समय का चक्र होता है ना, घूम कर आता है, उसका इनको भुगतना पड़ रहा है फल।
जिस तरह के मामले बनते हैं जनप्रतिनिधित्व कानून को लेकर कि अगर वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मामला साबित हो जाता है तो सदस्यता जा सकती है, अगर इस तरह की कार्रवाई होती है बीजेपी की क्या रणनीति रहेगी?
अंग्रेजी में कहावत है, you cross the bridge when you come across the river. तो समय आने दीजिए, उसके बाद देखेंगे क्या परिस्थितियां होती हैं। हम किसी सरकार को डिस्टेबलाइज नहीं करना चाहते हैं, लेकिन करप्शन भी हमें किसी सूरत में बर्दाश्त नहीं।
चलिए, बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो ये थे भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता PartulShahdev। इन्होंने कहा कि जो IAS Puja Singhal के खिलाफ ED की जो कार्रवाई है वो जांच एजेंसियों के पूरे जब तथ्य सामने आ जाएंगे, जो जांच की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी, तभी उस बारे में कुछ कहना उपयुक्त होगा। हालांकि उन्होंने इशारे इशारों में सरकार को भी निशाने पर लिया और ये कहा कि बीजेपी की नीति जो है वो जीरो टॉलरेंस की है। इस बीच हमने ये भी सवाल पूछा कि कृषि सचिव वो रह चुकी हैं पूर्ववर्ती रघुवर दास कार्यकाल में, तो उन्होंने कहा कि मामले सामने आने जाए दीजिए, तब इस पर टिप्पणी करना उचित होगा। और जहां तक बात सरकार गिराने के आरोपों को लेकर है तो उन्होंने कहा कि हम ऐसी कोई मंशा नहीं रखते, बाकी चुनाव आयोग के पास मामला है, उन्हें तय करना है। और jharkhand मुक्ति मोर्चा के जो बसंत सोरेन है या मुख्यमंत्री hemant soren है, उन्हें इस मामले पर जवाब देना है। फिलहाल हमें इजाज़त दीजिए, सहयोगी अमित के साथ मैं सूरज, The Followup ranchi.
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.